नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे civil engineer Lokendra Singh YouTube channel में। आज हम आपको बताने वाले हैं deduction ऑफ brickwork, यानी कि जो हमने brickwork किया है उसमें से विंडो, डोर, वेंटिलेशन का जो वॉल्यूम है उसको हमें कैसे Deduction करना है। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि वॉल में कितना सीमेंट, सैंड एंड ब्रिक्स की आवश्यकता होगी किसी वॉल को बनाने में। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, एक हमने रूम को बनाया हुआ है, यहाँ पर एक विंडो ली है और एक हमने डोर लिया है। इसका Deduction कैसे करेंगे वो हम आज सीखने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने चारों वॉल्स को चार नाम दिए हैं, वॉल वन, वॉल टू, जो कि अपोजिट वॉल हैं, जिसकी हाइट हमने ली है थ्री मीटर और लेंथ भी ली हमने थ्री मीटर, यानी कि और जो वॉल की जो विड्थ है जीरो पॉइंट टू मीटर, यानी कि दो सौ एम एम की ली हुई है। इसका जो वॉल्यूम निकालने का तरीका हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था और अभी भी हम बता सक बता देते हैं। वॉल वन का वॉल्यूम निकालने के लिए थ्री मीटर हाइट, थ्री मीटर जो लेंथ और मल्टीप्लाई करेंगे इसकी विड्थ से जीरो पॉइंट टू मीटर से, जिसका वॉल्यूम निकल के आया वन पॉइंट एट क्यूबिक मीटर। तो इसमें से हमारा कोई न तो डोर है ना ही कोई विंडो है, तो इसमें कोई भी Deduction नहीं होगा। चलिए वॉल नंबर टू को हम देख लेते हैं, जिसकी हाइट थ्री मीटर और लेंथ भी थ्री मीटर सेम ही रहेगी क्योंकि ये अपोजिट वॉल है, जिसमें हमने विंडो का साइज लिया है one point two metre into one point five. तो पहले हमें वॉल का वॉल्यूम निकालना होगा, three into three into zero point two metre, जिसका वॉल्यूम निकलेगा same one point eight cubic metre. अब हम निकालेंगे अपनी विंडो का volume one point two metre into one point five metre into zero point two metre, जिसका वॉल्यूम निकला zero point three six cubic metre. अब हम वन पॉइंट एट क्यूबिक मीटर में से वॉल का जो वॉल्यूम है उसमें से विंडो का वॉल्यूम को हम माइनस कर देंगे, वन पॉइंट एट माइनस के जीरो पॉइंट थ्री सिक्स, जिससे हमारा वॉल्यूम निकल के आया one point four four cubic metre. अब हम ले लेते हैं wall number three, wall number four को, यानी कि जो हमारा डोर है उसकी अपोजिट वॉल को, जिसकी हाइट सेम रहेगी थ्री मीटर और लेंथ है वो फोर मीटर हमने ली हुई है। और वॉल की जो विड्थ है वो भी सभी सेम रहेगी जीरो पॉइंट टू मीटर, जिसका वॉल्यूम निकालने के लिए three into four into zero point two metre, जिसका वॉल्यूम निकला टू पॉइंट फोर क्यूबिक मीटर। अब हम निकालेंगे वॉल नंबर फोर का volume three into four into zero point two metre, जिससे इसका भी जो वॉल्यूम है वो सेम निकलेगा two point four cubic metre. Two point four cubic metre हमारा वॉल का वॉल्यूम निकला है, जिसमें से डोर का वॉल्यूम हमें माइनस करना होगा। पहले हम डोर का वॉल्यूम निकालेंगे two point one metre into one metre into zero point two metre. इसकी जो विड्थ रहेगी वो वॉल के बराबर ही रहेगी, जिससे हमारा Zero point two one cubic metre इसका वॉल्यूम निकल के आया। अब हम इसे माइनस करेंगे, वॉल के वॉल्यूम में से डोर का वॉल्यूम माइनस करेंगे 2.4 माइनस के 0.21, जिससे हमारा 2.19 क्यूबिक मीटर यहाँ पर हमारा वॉल्यूम निकल के आया। और टोटल वॉल्यूम निकालने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो टोटल वॉल्यूम ऑफ वॉल, यानी कि सभी वॉल्स के जितना भी हमारा जो वॉल्यूम निकला है, wall 1, wall 2, wall 3, wall 4, यानी कि जो डोर विंडो माइनस करने के बाद में ही जो वॉल्यूम हमारा शेष बचा है उस सभी वॉल के वॉल्यूम को हम एक साथ में जोड़ देंगे। 1.8 cubic metre, 1.44 cubic metre, 2.19 cubic metre, 2.4 cubic metre, जिससे हमारा टोटल वॉल्यूम निकल के आया 7.83 cubic metre. 7.83 cubic metre wall का टोटल वॉल्यूम निकला। अब हमें ये फाइंड करना है कि इसमें कितना हमें सीमेंट लगेगा, कितना सैंड लगेगा, कितना ब्रिक्स लगेगा, जो कि हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं। पिछली वीडियो को आप देख सकते हो। यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कीजिए।